हेलो फ्रेंड्स, हमें बार बार एक सवाल पूछा जाता है कि जब भी आप दूरबीन का ऑपरेशन करते हैं तो बच्चेदानी को बाहर कैसे निकालते हैं, यानी कि क्या आप दूरबीन से अंदर बच्चेदानी को जला देते हैं या और कोई तरीके से बच्चेदानी को बाहर निकाला जाता है। और दूसरा सवाल ये भी पूछा जाता है कि आखिर ये दूरबीन का ऑपरेशन सक्सेसफुल होगा या नहीं होगा। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician and gynae laparoscopic surgeon, आज आपको बच्चेदानी को दूरबीन के द्वारा कैसे निकाला जाता है यही बताने जा रही हूँ। सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये बहुत बड़ा मिथ है कि अगर आपको कोई कहता है कि दूरबीन से जब ऑपरेशन किया जाता है तो बच्चेदानी को अंदर ही जला देते हैं और उसे बाहर नहीं निकालते हैं, तो ऐसा नहीं होता है। उसको दूरबीन से ऑपरेशन जब किया जाता है तो उसके आसपास के हिस्सों को एनर्जी डिवाइस से कट किया जाता है, सील, जो खून की नलियाँ होती हैं उनको सील किया जाता है। सील करने के बाद उनको कट किया जाता है और पूरी uterus को अंदर से जब फ्री कर लिया जाता है तो उसको इंटैक्ट यानी कि साबुत इंटैक्ट uterus को वजाइना के थ्रू डिलीवर आउट कर लिया जाता है। अब यदि बच्चेदानी का साइज़ बड़ा है और वो सीधे सीधे यानी कि नॉर्मल आराम से वजाइना से डिलीवर नहीं होती है तो रिबन टेक्निक के द्वारा उसे कट करके बाहर निकाला जाता है। और उसको कट करने के लिए जैसे कि हम लोग संतरे को छीलते हैं और गोल गोल स्पाइरल इंसिजन लगा के उसे गोल को हम लोग ऐसे रिबन बना लेते हैं, उसी तरीके की टेक्निक यहाँ इस्तेमाल की जाती है कि uterus को पकड़ कर उसको कट करके घुमा घुमा कर निकालते हैं तो वो एक पूरा लंबा रिबन बन जाता है और इसी को हम लोग रिबन टेक्निक कहते हैं। तो टेक्निक्स के चलते ही हम लोग ये सर्जरी कर पाते हैं और सेफली कर पाते हैं और रिजल्ट डिलीवर कर पाते हैं। इसलिए ये मिथ को दिमाग से निकाल दीजिए कि uterus को पूरा नहीं निकाला जाता या उसका पीस को ही अंदर छोड़ दिया जाता है या उसे अंदर जला दिया जाता है। और उसे निकालने का सीधा सा तरीका है कि जहाँ से डिलीवरी होती है, जहाँ से पूरा बच्चा बाहर निकलता है, वहीं से uterus भी बाहर आ सकता है। और जो दूसरा सवाल हमसे पूछा जाता है कि क्या दूरबीन का ऑपरेशन सक्सेसफुल होता है, तो हम कहेंगे जी हाँ, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल है। और हम तो ये कहेंगे कि हाथ वाले ऑपरेशन या वेजाइनल ऑपरेशन से तो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल है, क्योंकि हमने हम आपको बार बार बताते हैं कि जब भी हम दूरबीन से ऑपरेशन करते हैं तो पूरा तीन सौ साठ डिग्री पूरे पेट की जांच होती है, जिसके अंदर और भी कोई बीमारी होती है वो भी पता चल जाती है, आंतें वगैरह कुछ चिपकी हुई हैं बच्चेदानी के साथ वो भी हमें पता चल जाती है, या और कोई ऐसी स्थिति है कि खून के क्लॉट्स जमे हुए हैं, या और कोई बच्चेदानी के अंदर साइड में कहीं गांठ बन गई है, या और कोई नसों पे बीमारी है, या कोई पेशाब की नली इन्वॉल्व है, या और भी किसी प्रकार का और भी कुछ होगा तो दूरबीन से पता चल जाता है और सेफली फिर ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है। यानी कि आपको हाथ वाले ऑपरेशन में जितना फ़ायदा नहीं मिलेगा उससे ज़्यादा फ़ायदा आपको दूरबीन वाले ऑपरेशन में मिलेगा। साफ़ सुथरा ऑपरेशन होगा, इन्फेक्शन नहीं होगा, जल्दी रिकवरी होगी, अच्छे विज़न के साथ यानी एच डी फोर के विज़न के साथ ऑपरेशन होगा और किसी प्रकार की गलती करने की संभावनाएं ख़त्म सी हो जाती हैं, क्योंकि दिखता इतना अच्छा है तो डेफिनेटली सर्जरी भी बहुत अच्छी होती है। आजकल थ्री डी विज़न भी आ गया है, यानी कि थ्री डी कैमराज होते हैं तो उसमें थ्री डी विज़न मिलता है, तो उसमें भी और गलतियां करने के चांसेस ख़त्म हो जाते हैं और बाहर की कोई चीज़ अंदर नहीं जाती है, इसलिए कोई चीज़ छूटने या भूलने का खतरा भी ख़त्म हो जाता है। तो ये दोनों मिथ आप दिमाग से निकाल दीजिए कि दूरबीन का ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं होता। मैं तो हमेशा यही कहती हूँ कि बाकी किसी टेक्नोलॉजी से सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल है। अगर कोई चीज़ सौ परसेंट सक्सेसफुल है तो दूरबीन दो सौ परसेंट सक्सेसफुल है। और दूसरा मिथ है कि बच्चेदानी को अंदर कभी जलाया नहीं जाता या छोड़ा नहीं जाता, उसे इंटैक्ट पूरा बाहर निकाला जाता है। और भी कोई सवाल है आपको दूरबीन के ऑपरेशन से रिलेटेड तो डेफिनेटली हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।